जय हिंद प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Khortha King Official पे। आइए शुरुआत करते हैं आज धरम करम की। ये झारखंड उत्पाद सिपाही में हम लोग पढ़ रहे हैं, है ना, कहानी संग्रह को पढ़ रहे हैं और उसमें से दूसरी कहानी आज हम लोग बात करने वाले हैं। पहली कहानी हम लोगों ने देख लिया है मांझो, दूसरी कहानी आज हम लोग पढ़ेंगे धरम करम, है ना। तो इसकी शुरुआत करते हैं, एक एक करके जो भी प्रश्न बन सकते हैं वो सारे प्रश्नों को हम लोग देखते हुए पढ़ेंगे। अभी आपका एग्ज़ाम नहीं है, अभी थोड़ा एक एग्ज़ाम में लेट है, इसलिए आप लोग धीरे धीरे करके आप लोग पढ़ते रहें, धीरे धीरे चीज़ों को सीखते रहें। बाकी के अगर आपको ग्रामर, खोरठा ग्रामर, अगर खोरठा व्याकरण पढ़ना है तो रात नौ बजे हमारे साथ जो वो लाइव सेशन में जुड़िए। रात नौ बजे जो वो अभी डेली जो वो चल रहा है लाइव क्लास, है ना, खोरठा व्याकरण का। तो अगर आप नहीं जुड़े हैं तो उसमें से ज़रूर जुड़िएगा, वहाँ पे खोरठा व्याकरण आपको काफ़ी अच्छे से जो वो पढ़ाया जा रहा है। तो चलिए शुरुआत करते हैं, आगे बढ़ते हैं और एक एक करके सभी चीज़ों को समझते हुए चलेंगे। धरम करम कहानी कौन किताबें छपल है? तो धरम करम ये कहानी खोरठा गद्य पद्य संग्रह के कहानी संग्रह में छपल है, है ना। तो उन्नीस सौ नवासी में किताब के प्रकाशन भेल है और बोकारो खोरठा कमेटी एकर प्रकाशक लागे। तो आंसर भए जेतै खोरठा गद्य पद्य संग्रह उन्नीस सौ नवासी में प्रकाशित हुआ था। अगला सवाल है कि खोरठा गद्य पद्य संग्रह कर प्रधान संपादक के नाम बतावा। तो खोरठा गद्य पद्य संग्रह जो पुस्तक है इसके प्रधान संपादक हैं डॉक्टर ए के झा, जिनका पूरा नाम है अजीत कुमार झा और इन्हें झारपात उपनाम से जाना जाता है। कार्यकारी संपादक शिवनाथ परमाणिक हैं। अगला सवाल है कि धरम करम कहानी के लिखवैया के लागे? तो धरम करम कहानी के लिखवैया लागे दिनेश कुमार दिनमणि। दिनेश कुमार दिनमणि के द्वारा ही लिखा गया है इस पुस्तक को, धरम करम कहानी को, है ना, पुस्तक नहीं इस कहानी को, है ना। चलिए अगला सवाल है कि दिनेश कुमार दिनमणि जी के बापे का नाम बतावा। तो इनके पिता का नाम महेश्वर महतो, इनके माता, इनके पिता का नाम महेश्वर महतो और माता का नाम फूलू देवी है। तो ये दोनों आपको याद रखने हैं। दिनमणि जी के जन्म बछर बतावा। तो दिनमणि जी के जन्म बछर, जन्म कब हुआ है? तो तेरह सितंबर उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी को दिन, दिनमणि जी के जन्म बछर लागे। सवाल है कि दिनेश कुमार दिनमणि जी के जन्म ठाव बतावा। दिनेश कुमार दिनमणि जी के जन्म ठाव बतावा। तो बारह डी जैना मोड़ बोकारो में इनकर जन्म भेल है। अगला सवाल है कि दिनेश दिनमणि जी की चर्चित रचना लागे। तो दिनमणि जी के कौन रचना जो है वो चर्चित रचना लागे? तो धर्म करम, पगली मोर गेले, फुलकोबी झोर, मानुस, इंजोरिया बाटा और आएगा, ये सभी जो वो इनखर लिखल चर्चित रचना लागे। अगला सवाल कि दिनमणि जी के खोरठा रत्न के उपाधि कौन बच्छर मिलल हलै? तो दो हज़ार ग्यारह में भाषा साहित्य सेवा खातिर इनका दो हज़ार ग्यारह में खोरठा रत्न के उपाधि से सम्मानित करल गेल है। धर्म करम कहानी के मुख्य पात्र लागे। तो धर्म कहानी, धर्म करम कहानी के मुख्य पात्र लागे अघनु। अघनु अगर सही आंसर भय जिते। अघनु के बापे के नाम की हलै? तो अघनु के बापे के नाम की हलै? अघनु के बापे के नाम हलै सोमर काका। तो आंसर भय जिते सोमर काका अगर सही आंसर भय जिते।
सोमर काका के बापे के नाम बतावा। और अघनू के बाबा, है ना, अघनू के बाबा और सोमर काका के बापे के नाम की हले? तो गुजर महतो हले। सबसे पहले याद रखना कि अघनू, अघनू के बाप सोमर महतो और सोमर महतो के बाप गुजर महतो, है ना। या तो फिर अघनू के बाबा अगर बोले, अघनू के बाबा के हले तो अघनू के बाबा के नाम रहे गुजर महतो, ठीक है, और बापे के नाम सोमर महतो। तो ये तीनों पीढ़ी के नाम याद रखना है, है ना। सबसे बड़ गुजर महतो, ओकर बेटा सोमर महतो और सोमर महतो के बेटा अघनू, ठीक है। अगला सवाल देखो, ये अगला सवाल है कि अघनू के बापे के भोज कौन महीना हले? तो अघनू के बापे के भोज कौन महीना रोए? फागुन महीना भोज रोए, फागुन महीना अगर सही आंसर भय जीते। अघनू बाबा, अघनू के बाबा गुजर महतो मरल हले तखन अघनू के उम्र कतना हले? तो जिस समय अघनू के बाबा गुजर महतो मरल हले तखने अघनू के उम्र चौदह पंद्रह बछर एक उम्र रहो है। तो आंसर भय जीते ऑप्शन ए, ऑप्शन तो यहाँ है ना, है ना, चौदह पंद्रह बछर भय जीते। सोमर काका के बापे के भोज घड़ी कहाँ के जमीन बेच देल रहे? सोमर काका के बापे के भोज घड़ी कहाँ के जमीन बेच दे हले, देल हले? तो सियार खोंधा के डाबर जे हले, सियार खोंधा के डाबर जे हले वो बेच देल हले अपन बापे के भोज घड़ी, है ना। सोमर काका के, ए, सोमर काका अपन बापे के भोज घड़ी जो वो बेच देल हले, है ना। तो सोमर काका के बाप के नाम की रोहे? गुजर महतो रोहे, गुजर महतो। और गुजर महतो जखने मरल हले तखने सोमर काका बेच देल हले के अघनू के बाबा के भोज घड़ी अघनू के बाप बेच देल हले। और ठीक कुछ बछर के बाद की होले, सोमर काका अपन बापे कौन श्राद्ध क्रिया करल हले? तो बिरखोत सर्ग क्रिया करल हले, है ना। बिरखोत श्राद्ध एकरा बोलल जाए है, बिरखोत क्रिया जे कि बड़ी ठान मान से पूरा होवो है ना, और बेसी एकर में नियम होवो है, बेसी एकर में खर्चा बर्चा होवो है, तो पूरा खर्चा बर्चा के साथ में जकर में होवो ओकरा बिरखोत सर्ग क्रिया कहल जाए। काफ़ी नियम कानून एकर में है, है ना। तो ओकरे वह श्राद्ध करल गेल हले सोमर काका अपन बाप घरे। अगला सवाल कि अघनू के ओकर बाप के मरल बादे कौन क्रिया करे कहलथिन? तो सब कहलथिन, जब गांव के सब महतो सब बैठलथिन तो कहलथिन कि तोर बाप, ए, बापे जे है वो बाबा घरी बिरखोत सर्ग क्रिया करल हलो, तो चल तोर जगह उतना पैसा कौड़ी तो ना हो, काहे बाप जे वो खेत बाड़ी बेच करके तखने कर ले हले, तो एकर जगह उतना पैसा ना ले तो कम से कम बोल तू जायल दे, कुछ ना करमे तो कम से कम पान पंचदान क्रिया जरूर कर दी। पंचदान क्रिया यानी एकर में भी जो है वो कह सको है कि खर्चा बर्चा एकर में भी वैसे होवो है, है ना, एकर में भी वैसे खर्चा बर्चा होवो है। लेकिन बाद में कहलकै कि इतना टका हम कहाँ पावब जे हम ई कर ना कर पारबै। तो सुन बाबू, तोर बापे तो बिरखोत्सर्ग क्रिया करल हलो, तोय कम से कम पंचदान टा नाय करी हैं तो तोर बापे के जी टक शांति नाय मिलते। ई बात के और ककर से कहले? तो ई बात जे वो गाँव के महतो कहल हले अघनू से। अघनू से कहलकै कि तोर बाबा जब मरल हलो तखने तोर बाप जे ह, है ना, तोर बाप जे हलो सोमर काका ऊ कर लेलो बिरखोत्सर्ग क्रिया। अब जे मान ले आपन बाप खातिर इतना बढ़िया से क्रियाक्रम कर ले, अब ओकर मरल बादे तू कम से कम पंचदानो क्रिया तू कर दही। तो एक ई बात जे वो गांव के महतो कहल है अघनू से कहल है।
अगला सवाल है कि एतना नाय पारबे तो की पारबे रे, बा, तोर बाप की रोज रोज मरतोन की, बांस झारे बांसे जन्मे रे बोका। अब जब सब कहलथिन कि तू कम से कम पंचदान क्रिया कर दिन, ई खाना पीना में रख दी कि मिठाई हो तो पूड़ी हो तड़का हो सब्जी हो, ये सब सब रख दी और इतना खर्चा बर्चा करेल हो तो, तो ओकर में कहले अघनू कि नाय अतना तो हम नाय पारबे काका, अतना हम कहाँ पारबे, अतना पैसा कौड़ी तो हमार जगह है नाय। तो ओकरे में महतो जी है वो गाँव एक महतो जी है वो अघनू से कहले कि इतना नाय पारबे तो की पारबे रे, तोर बाप की रोज रोज मरतोन की, बांस झारे बांसे जन्मे रे बोका। एकर कहने का अर्थ है कि जब तोर बापे इतना खर्चा बर्चा कर लको आपन बाप के भोज घरी, तो तू कम से कम ओकर से कम करबी तो की बढ़िया रहतो। तो बांस झारे बांसे जन्मे रे बोका, यानी जैसा तुम्हारा बाप ने किया है तुमको भी वैसा ही करना पड़ेगा। यानी तुम्हारे पिताजी ने पूरा कहन उसके लिए खेत बेचना पड़ गया, लेकिन तुमको भी उसी तरह से करना पड़ेगा। उसके लिए तुमको किडनी कहन बेच देना पड़े, खेत बाड़ी जो बेचना है बेच दो, लेकिन उसी तरह से बढ़ चढ़ करके करना है। लेकिन बता दें कि यह वास्तविक रूप में ये गलत है। आपके पास जितनी शक्ति है अपने शक्ति के अनुसार से कोई भी कार्य करना चाहिए। जितना आपके पास शक्ति है उसी के अनुसार से किसी भी कार्य को करना चाहिए, है ना। तो यह बात जो वो गांव के महतो कहता है अघनू से, ठीक है। चलिए अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल है कि धर्म करम कहानी में हिंदू समाजे कौन बेजाय रीत के ऊपर चोट करल गेल है। तो मरखी भोज में देखिए रीत को बताया गया, तो हालांकि ये है जरूरी, ठीक है, लेकिन आपको किस, ए, किसी को ज़बरदस्ती करवाना ये गलत बात है, है ना। मान लीजिए जितना उसके पास सक्षम है, जितना उसके पास क्षमता है, क्षमता के अनुसार से करने के लिए ठीक है, है ना। नियम कानून कोई भी जो भी है अपना अपना धर्म का, अपना संस्कृति का अपना एक कानून है, नियम कानून है, है ना। ये सभी अलग अलग धर्मों में अलग अलग तरीके से है, लेकिन किसी को ज़बरदस्ती करवाना ये गलत है कि ना तोरा इतना करहेल हो तो ये गलत बात है, है ना। जितना अपना सक्षम है, इस सक्षम के अनुसार से जितना इसमें से श्रद्धा हो सकता है, जितना उसके पास ताकत है, उसके अनुसार से वो कार्य करेगा। चलिए अगला सवाल है कि धर्म करम कहानी में केकर ककरा बापे जमकौआ श्राद्ध भोज करे के बाध्य करल जा है। तो धरम करम कहानी में ककर बापे के, है ना, ककर बापे के जमकौआ श्राद्ध करे के बाध्य करल जाए तो अघनू के जो वो अगर बापे के भोज के करे वास्ते जमकौआ भोज यानी जिसमें से ज़्यादा पैसा कौड़ी खर्चा हो, है ना। तो यह सब बाध्य करते हैं गांव के लोग, है ना, चाहे वो महतो हो या अन्य जो भी गांव के पंच पंच लोग बैठे होते हैं, अगल बगल के पड़ोसी लोग होते हैं, गोतिया लोग होते हैं, सभी लोग बैठे होते हैं। तो कई लोग होते हैं कि कुछ उम्मीद में होते हैं कि चलो एक खेत अगर बचल है तो वह खेत हमने ले लेबै, है ना, अबरी बेचते तो वह खेत हमार होइए जेतै, ओकर बाद खा पी करके खत्मे हो जेतै। तो ये भी बहुत आदमी ताक में बैठल रहे, है ना। तो एकर सही आंसर की भऽ जेतै, अघनू के बाप के श्राद्ध खातिर सब आदमी बाध्य करो हथिन।
श्राद्ध क्रिया कर्म में भेल खर्च के विरोध किए करो है? तो श्राद्ध क्रिया में इस खर्चा बर्चा का विरोध जो वो कहानी के लेखक करते हैं। कहानी के लेखक वहीं पे खड़ा रहते हैं, तो वो बोलते हैं कि आखिर में आप लोग कि अगला सवाल इसका इसी से रिलेटेड है, तो अगला सवाल देख लेते हैं, वहाँ से आपको आंसर क्लियर हो जाएगा। अगला सवाल है कि एकरा एते बड़ बोझाटा काहे जबरदस्ती लाद देहक जेटा ई पारत नाय, ईटा तो अन्याय लागत। ई केकर कथन लागे? तो यह कहानी के लेखक कहते हैं कि आखिर में इस बच्चे को आप लोग इतना बड़ा बोझ जो लाद दे रहे हैं, अगर इसके पास नहीं है तो कहाँ से ये इतना खर्च कर पाएगा? जिसका जिसके पास इसके पास जितना पैसा होगा, जितना क्षमता होगा, उसके अनुसार से ये करेगा। और सच्चे मन से अगर कहीं श्रद्धा से अगर कहीं कि छोटी छोटे तरह से भी अगर क्रिया को किया जाए तो वो भी संपन्न हो सकता है, है ना। तो उसमें से धन दौलत की बात कहाँ पे आती है? बात आती है कि सच्चे मन से वो कार्य किया जाना चाहिए, है ना। खास करके धर्म संस्कृति में यही कहता है कि जब आप सच्चे मन से ईमानदारी पूर्वक अगर किसी कार्य को करते हैं तो वो बिल्कुल सही होता है। इसमें से कोई ये नहीं होता है कि पैसा दे करके हम किसी को खरीद लें या हम ये कर लें। कोई ये बोलता है कि तुम हमको एक हज़ार दो, हम तुमको मोक्ष की प्राप्ति करवा देंगे, या तुम ये इतना दो तुमको हमेशा के लिए अच्छा कर देंगे, तो ऐसा कभी नहीं होता है, है ना। पैसों से सब कुछ ये सब नहीं होता है। उसके लिए आपको सच्चे मन से, सच्चे हृदय से आपको उस चीज़ का स्मरण करना चाहिए। तो ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? लेखक ई बात जो वो कहो हथिन कि आखिर में एकरा एते बड़ बोझाटा तोहनिन नाय लादा, ई नाय पारतै, ईटा तो अन्याय लागे। आखिर में तोहनिन ई तरी जबरदस्ती कहबे कि नाय तोरा इहे टा करेल होतो तो, तो ई तो अन्याय लगे। तो ई बात कहानी के लेखक कह कहलथिन ककर से, गांव के जे भी मुखिया सब सरपंच सब बैठल हलथिन उ सभी के ई बात जो वो कहल हलथिन। ठीक है, तो इसका ए, उम्मीद करते हैं कि आज का ये सेशन आप सभी को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, और साथ ही साथ जिनका सवाल होगा कि इसमें से एमसीक्यू लाइए तो एमसीक्यू भी हम लोग जल्दी लेकर के आएंगे, आप लोग थोड़ा इंतजार कीजिए। जैसे एग्जाम का डेट आपका क्लियर होता है तो वहाँ पे हम लोग जो वो डिटेल में पूरा सारा एमसीक्यू हम लोग कवर करेंगे और साथ ही साथ फुल प्रैक्टिस सेट भी हम लोग देखेंगे। और अगर आपको कहानी को डिटेल में समझना है तो कहानी का वीडियो पहले अपलोड है, आप प्लेलिस्ट में जाइएगा, खोरठा झारखंड उत्पाद सिपाही करके आपका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसमें से आपको लगभग कंप्लीट सिलेबस का वीडियो जो वो डाला गया है। वहाँ पे डिटेल में पूरी कहानी को हम लोग जो वो एक एक करके लाइन बाय लाइन पढ़े हैं। तो चलिए फिलहाल के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।